बारतिय जनता पार्टी के राष्टिय अत्विक जी, मन्तर विराजमान, पार्टी के सभी वरिष्ट नेतागन और मेडिया के सबसाथियों सबसे पहले तो हमारे पुर्वक के वक्ताओं ने जो बाते रखी है, उस सब के नीचे मैं अपना स्विक नेचर कर देता हूँ और इसलिए रीपीट करने के ज़रूरत में पड़े हैं मैं आज इस इतने बड़े मीडिया का समूह है तो आपका भी और देशवासियों का गत पांच वर्ष में जो सहीयोग मिला, समर्थन मिला और ये जन सहीयोग का ही कारण है कि हम इस कार्य को सफलता पुर्वक कर पाए और इसके लिए मैं देशवासियों का आप सब का रजय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता आमान नरिते ये स्वाभाविज हैं कि चुनाव के पहले हर राजने तिक दल अपनी मतनी बात लेकर क्या आती है लेकिन राजनाजी के नेत्रुत्व में हमारे अद्धिक जी ने जो कमेटी बनाई थी उसने पिछले दो-तीन महेने लगातार महनत की और एक प्रकार से जन के मन की बात उनकी आशा, आपेक्षा, आकांख्षाओं को सुनना, समझना और एक डॉक्युमेंट में भले सब कुछ ना आ जाएं लेकिन उसकी मुल्भूस बातों को पकड़ करके आगे चलने का ये जो महनत की एस्टीम ने, मैं इस्टीम को रदय से बहुत बदाई देता हूँ शायद हिंदुस्तान में पहली बार इतनी बड़ी मात्रा में सरकार किन बातों को लेकर आगे काम करे जनता को इतनी बड़ी मात्रा में विचार मिमस हुआ है, ये हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार हुआ है और ये लोक तंत्र का true spirit है और उसको हमने आगे बढ़ाने का प्रयास किया है आपने देखा होगा कि manifesto में तीन प्रमुख बातों का उले किया गया है और उसी के आसपास हमारा पूरा ये document तयार हुआ है राष्टबात ये हमारी प्रेरणा है अंत्योदय ये हमारा दर्शन है और सूसासन ये हमारा मंत्र है इस पूरी रचना जो है उसमें एक आम तोर पर ये manifesto 2024 के लिए है लेकिन देश की जनता हमारा हिसाब जंग से मांग सके इसलिए पहली बार हमने साहस किया है कि इंटरिम भी हमारा हिसाब लिया जाए और वो है 2022 आजहादी के 75 साल होंगे तब तक हमने देश के महपुर्षों ने जिन सपनों को लेकर के आजहादी का जंग किया था आजहादी के लिए बलिदान दिये थे जब आजहादी के 75 साल होंगे तब हम उनके सपनों का भारत समर्फित करने की दिशा में कुछ एहम काम कर ले पूरा कर ले इस उद्दे से 75 वर्ष 75 लक्ष यह हमने ताय किये हैं 75 निश्चित कदम हमने ताय किये हैं यह अपने आप में time bound, well defined शायद ही कोई गोषणा पत्र में या संकल्प पत्र में आप पहली बार देख पाते होंगे उसी साथ साथ हम जब इस manifesto को लेकर के आए है तो साब है हमारे मन में One Mission, One Direction हम देश को सम्रुद्द बनाने के लिए सामान्य मानवी के ससक्तिकरण को लेकर के जन भागीदारी को बढ़ाते हुए लोग तांत्रिक मुल्यों को महत्मय देते हुए और सरकार की सबसे बड़ी कसोटी यह नहीं होती है कि आपने क्या किया सरकार के सबसे बड़ी कसोटी है लास्ट माइल डिलिवरी के और इसलिए बन मिशन बन डाइरेक्शन लेकर के हम आगे बढ़ना का हमारा निर्दारी मंत्र है उसी प्रकार से हमारे सबाज में विवीदता है भाषा की ये विवीदता है जीवन सर की भी विवीदता है शिक्षा में भी विवीदता है जीवन सैली में भी विशेशता है और इसलिए एक ही डंडे से सब को हांका नहीं जा सकता और इसलिए विकास को हमने multi-layer बनाने के दिशा में इसमें हमने समाहित करने की पूरी कोशिश की है गाँ हो शहर हो अगड़ा हो पिछड़ा हो दलीत हो पिडीत हो सोसीत हो वन्चीत हो आदिवासी हो पुरुष हो मैला हो नवजवान हो सेनियर से डिजन हो हर एक को एक प्रकार से मल्टी लेयर हमने इसकी सब को एड्रेस करने की कोशिश किये दूसरा हमने प्रयास किया है मल्टी डाइमेशनल जैसी जहां आवश्यक्ता उस प्रकार से हम आगे बढ़ना चाहते हैं एक ही खांचे में एक ही धांचे में चीजों को समाहित करके हम प्रणाम नहीं ला सकते हैं राजनीती चल सकती है लेकिन देश नीती चलाने के लिए देश को आगे बढ़ाने के लिए हमने मल्टी डाइमेंशनल लेवल पर एक काम करना होता है उसको हमने इसमें लेने का पुरा प्रयास किया है अब जैसे उदहान के लिए आने वाले दिनों में भारत के सामने जो कुछ कठिनाईया नजर आ रही है जैसे पानी खास करके मैं आज जब तमिल नाडुजी गहराई में जाता हूँ तो ध्यान में आता है कि आने वाले दिन कितने संकट वाले जा सकते हैं राजस्तान, गुजराज, जैसे प्रदेश सदियों से पानी के अभाव में जीए हैं उन्होंने अपने राश्ते खोजे हैं लेकिन आज भी देश के कई प्रदेश हैं उनके लिए भारत सरकार ने गंबीरता से सोच करके समस्याओं का समाधान करना होगा और एक लंबी योजरा से करना होगा और इसलिए हमने सोचा हैं कि देश में पहली बार जल की बात करता हूं तो जल भी पी लेता हूं हम एक अलग जल शक्ति मंत्रालई बनाएंगे हमने इस बजेट में मचवारों के लिए और कोस्टल इरिया ही में ही मचवारे भाई बैन ऐसा नहीं है हमारे देश की नदी तटकी संस्कृति में मचवारे एक बहुत बड़ी एकनोमिकल एक्टिविटी का सामाध्यम रहे हैं और इसलिए हमने इस बजेट में मचवारों के लिए एक अलग मंत्राले की बात बजेट में कही थी हम आने वाले दिनों में जल शक्ति एक अलग मंत्राले बनाएंगे नदियों का आप्टिमम उटिलाजेशन पानी का कैसे हो कोई हैंड पंप लगाए और चुनाव जीच जाते थे वो एक जमाना था लेकिन आप माताओं बहनों को पानी की दिक्कत से मुक्त करके नल से जल कैसे पहुचाए इस पर हम काम करना चाहते हैं हम पानी के समन्द में एक स्पेशल टास्पोर्स एक मिशन मोड में रचना करके उसका हम एक बहुत बड़ा बल दे करके काम करना चाहते हैं और खास करके मैं तो तमिनाडू के लोगों से मिला था ये विचार हमारे मन में कई छोटे-छोटे इलागों से दूर सुदूर लोगों ने हमें जो मन की बात भेजी इसमें आया है और उसको लेकर के हमने इसका माहत्मे समझा है और उसको हम आगे ले जाना चाहते हैं हम लोगों ने 2014 से 2019 हमारे सारे कामों को देखेंगे ये बत है है कि कोई भी सरकार होती है बहुत लोगों को बुरा लगता है क्योंकि उससे कुछ लोगों के जो मूल एजेंडा है उसको तकलीफ होती है लेकिन ये सही है कि गई बती हुई सरकार और हमारी सरकार का मुल्यांकन तथ्थों के आधार पर होना चाहिए और 2014 से 2019 अगर एक शब्द में कहना है तो हमारे सभी कारियों के रचना के मूल में सामान्य मानवी की जो आवशक्ता है उसको एड्रेस करें हमारे सारे कामों को उसको हमने बल दिया लेकिन देश जिस उमंग और उत्सा के साथ सपनों के साथ चल पड़ा है जो काम पचास पचपन साड के कालखन में होना चाहिए था वो मुझे 2014 से 2019 के बीच में करना पड़ा है लेकिन उसके अनुफव के आधार पर उस सफलता के आधार पर इस बार हमने पहले आवशक्ताओं को ध्यान में रख कर के शासन चलाया अब सामान्य मानवी की आकांच्छाओं को ले करके हम क्या कर सकते हैं उसको गोशना पत्र में ले के आए आवशक्ताओं की पूरती अपने आप नहीं नहीं आकांच्छाई जगाती है आपने देखा होगा हमने एक हिंदुस्तान का पूरा मैपिंग किया सब डिस्टिक का और देश में करीब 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 डेट सो डिस्टिक ऐसे निकाले कि जहां मिनीमम कुछ चीजों पर और बल देने के आवशक्ता है हमने एस्पिरेशनल डिस्टिक एक स्ट्रेटेजी वरकाउट की पूरी-भारत, हमने उसको काम किया हमने तय किया कि पस्फिम भ्हारत और पूरवी भारत दोनों बराबरी कैसे करे पूरवी भारत को बल कैसे दे और उसमें हम काप ही कुछ आवशच्थाओं को एडरेस कर पाए हैं अब आकांग्षाओं को एड्रेस करने के जिशा में हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो एक समगरत है भारत के विकास को ले करके हम आगे बढ़ने के लिए चल जाए एक और हमने विश्य लिया है आजहादी का अंदोलन देश में सेंकडो साल की गुलामी के दर्म्यान कोई वर्ष ऐसा नहीं रहा है हिंदुस्तान का कोई ने कोई कोना आजहादी के लड़ाई लड़ता रहा है सेंकडो सालों तक हर वर्ष कहीं ने कहीं बलिदानियों की फरंपरा रही है लेकिन आजहादी को जब महत्मा गांदी ने जनांदोलन बना दिया तो उसने बहुत बड़ी ताकत पाई है जैसे आजहादी पाने में जनांदोलन एक बहुत बड़ा स्वसक्त माध्यम बना कोई रेंटिया काता है तो आजहादी के लिए कोई प्रवड सिख्या करता है तो आजहादी के लिए कोई सफाई करता है तो आजादी के लिए कोई सिख्षक का नाम काम करता है आजादी के लिए कोई खादी के कपड़े पहनता है गांदी जी ने उसको बहुत बड़ा एक व्यापक रूप दे दिया था भारत को भी विकास के लिए विकास को जनान्दोलन बनाना है और एक सफल प्रयोग आप देख सकते हैं स्वच्छता हमारे देश में पहले हम गंदगी की चर्चा करते थे गंदगी के विशे में हर बार खबरे भी आते थे बाते भी आते थे सब होता था लेकिन पिछले पांच साल में स्वच्छता की चर्चा हो रही है इसका मतलब यह नहीं कि गंदगी खतम हो गई थी लेकिन स्वच्छता की चर्चा करते करते हमने गंदगी को एड्रेस किया यहने पॉजिटिव थिंकिन को बढ़ाते बढ़ाते नेगेटिवीटी को खतम किया और इसमें मुझे देश के सभी मिडिया हाउस की मदद मिली मैं आज उनका अभार व्यक्त करना चाहता हूँ देश की युवापीडी की मदद मिली और वो जनांदोलन बन गया सवच्छता के लिए कोई सरकार अपने खाते में सफलता का दावा नहीं कर सकती जनांदोलन मनता है तो कितनी बड़ी सफलता मिलती है और इसलिए हम विकास को जनांदोलन बनाने के दिशा में केंदरस सविचा ले करके चलना चाहते हैं यह भी सही है कि आखिर कर गरीबी से लड़ना है तो पचास साल के सारे प्रोगों ने बताया है कि दिल्ली के air condition में बैटे ऊए लोग गरीभी को परास्त नहीं कर सकते हैं हम लोग भी ऐर कंडिशन कमरों बैटते हैं इसनले में कोई किसी और के लिए नहीं कहरा हूँ है गरिभी गरीभी को परास्त कर सकता है यह हमारा मंत्र है और इसलिए does empowerment of. giàru करीब को घर देते हैं तो उसकी आवश्यक्ता पुरी होती है नए एस्पिरिशन जगते हैं और वो उसके लिए सोचता है अब घर मिला है तो करटेन के लिए थोड़े पैसे बचाओ वो सोचता है महवान आएंगे तो दो चेहर के लिए पैसे बचाओ उसके उसका दिमाँ बदलना सुरू हो जाता है चीजे मैं छोटी बता रहा हूं लेकिन मैं धर्ती का इंसान हूं इसलिए बदलाओं को बड़ी बारी किसे देख पाता हूं और इसलिए एंपवर्मेंट और शिटीजन फीर इन पर्टिकलरली एंपवर्मेंट और पीवर इसके लिए हमने बल दिया दूसा हमारे देश में एक सोच बनाई दिगई कि पही जंता को कुछ भी Luca कमपड़ता कंस्य है कि ये मैं समझता हूं कि देशवासियों का अप्मान है हमारा देश ऐसा नहीं है एक बार लाल के लिए से मैंने कहा था कि जो संभव हो अपनी गैस सब्सेडी क्यों नहीं छोड़ते हैं और मेरा देश गर्व के साथ कह सकता है सवा करोड से ज्यादा परिवारों ने गैस सब्सेडी छोड़ते हैं हमने रेलवे के रिजर्वेशन के फॉर्म में लिखा था कि आप सीनियर सिटीजन है आप रेलवे यात्रा में कुछ भी पाने के हगदार है सब्सेडी पाने के हगदार है लेकिन अगर आपकी आर्थिक सिटी ऐसी है कि जरूरत नहीं है तो आप इसको छोड़ सके तो अच्छ में लिखा है आप हैरान हो जाएंगे मेरे देश के 50 लाग से ज्यादा सिनियर सिटीजन ने सब्सेडी लेने से मना कर दिया और पूरी टिकट से ट्राविलिंग किया देश के अंदर यह जो ताकत है हम उसको एड्रेस करना चाहते हैं हम इसको बंग देना चाहते हम नागरि क्योंकि हमी देश बनाना चाहते नहीं है हिंदुस्तान के 130 करोड लोग भी देश को बड़ा बनाना चाहते हैं और इसलिए हमने हमारी सारी योजनाओं में नागरि कव्रोंकी शक्ती है उस शक्ती को हमारे विकास का आधार मानने का यह पत्र में हमारे कार्कमों की रचना के के दिखेगा हमारे देश में ब्रश्टाचार की चर्चा बहुत हुई है शासकी विवस्ता में ब्रश्चाचार को कंट्रोल करने में हमने बहुत सफलता पाई है Good Governance ए-ई य्जी गवणन है आमी ऐच्गांतेबल गवनन्स एपने य्थी सारी बातों को वल देते हुए। यो सेंविवस्ता मैं हमने कई भद किये हैं हमने कई अधिकार अधिखार नीचे तक हमने देदी हैं ताकि हम्मोंट लेकिन टेक्नोलोजी ने बहुत बड़ी मदद की है टांसपरंसी में, जाए जंदन, आधार, मोबाइल बार हमारा जैम योजना हो, या या यी मार्केटिंग का हमारा प्रयास हो, बहुत बड़ा सफलता मिली है, इस चीजों को हम नीचे तक परकॉलेट करना चाहते हैं, और उसको हम आगे बढ़ाना चाहते हैं, किसान के लिए पैंशन की बात हो, खेत मजदूर के लिए पैंशन, इस एक बहुत बड़े कदम के और हम आगे बढ़ रहे हैं, ताकि वो एक एशोड जिन्दिगी जीने के लिए, अपने परिवार के साथ काम करने के लिए, सफलता से आगे बढ़ेगा, ऐसे अनेक विश्वों की चर्चा, आज यहां पर हमारे साथियों ने की हैं, लेकिन मैंने पहले ही कहां, सभी ख्षेत्रों में, जब हम बात कर रहे हैं तब, यह हमारा संकल्प पत्र, इस शुशासन पत्र भी हैं, यह हमारा संकल्प पत्र, राष्ट की समरुद्धी का भी पत्र है, इन सारी बातों के साथ, आपको याद होगा हम 90 के दसक में, बार बार सुनते दी, 21 सदी आ रही है, 21 सदी आ रही है, लेकिन देश को उसके लिए तयार करने में, हमने मोका गमा दिया, 21 सदी एक नारा बन गया, चुनाव में बोला जाता था, च होती थी, 21 सदी में तो हम दो दसक दो पार करने के पहुंच गये हैं, 2022 आजादी के 75 साल है, और कुछ ऐसे एतिहासिक पल होते हैं, जो प्रेणा के लिए बहुत बड़ी ताकत रखते हैं, अगर गांदी 150, तो अपने आपने स्वच्छता के लिए प्रेणा का कारण बन सकत हैं, आजादी के 75 साल प्रेणा का कारण बन सकते हैं, अब हम सुनते हैं कि 21 सदी एशिया की सदी हैं, अगर 21 सदी एशिया की सदी हैं, तो भारत उसको लीड करें या न करें, करना चाहिए कि नहीं कर चाहिए, कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, हमारा संकल्प पत्र हैं, हम स आज़ादी के 100 साल होगे 2047 आज़ादी के 100 साल हो तब देश डेवलपिंग कंट्री से डेवलप कंट्री के उचाई को कैसे पार करें और ऐसी बहुत सी बाते हैं बहुत सी बाते कह सकते हैं लेकिन मैं 2047 की और नहीं ले जा रहा हूं आपको लेकिन 2047 का जो मजबूत फाउंडेशन है 2019 से 24 में रखना होगा 2019 के 24 के मजबूत फाउंडेशन के आधार पर ही 2047 आज़ादी के 100 साल देश और वो हिंदुस्तान के हर नागरी का सपना बने एक मास मूमेंट बने हमें देश को वहाँ ले जाना है और एक बार यह हम विजाज पैदा कर देते हैं हमने गोशना पत्र में संकल्प पत्र में इस बात का इशारा किया है विस्तार नहीं किया है लेकिन हमने जो विस्तार किया है वो इन 5 सालों के लिए किया है और उसमें हमने 2022 आज़ादी के 25 साल को देश के सामने हमने अपने आपको कटगरे में खड़े करकर के एकाउंटिबिलीटी के लिए प्रसुत किया है यह अपने आप में बहुत बड़ा बहुत बड़ा हमारा निर्ण है और हमने किया है देश ब्रस्णाचार को सहले को तयार नहीं है कानून नियमों की विभत्ताएं हो हमारा अप्रोच हो और हम इमांदारी को बल देते हुए इमांदारी की प्रतिश्चा को भढ़ाते हुए ब्रस्णाचार से मुक्ति के दिशा में जाना चाहते हैं हमने देखा होगा कि 19 स्वी सताबदी में हमारे देश में जो सामाजिक बुराईयां आई थी, बहुत बड़ी मात्रा में बुराईयों ने समाज को जगड लिया था, उच समय के नेतरुत्व ने एक तरब आजादी का जंग चल रहा था, लेकिन 19 स्वी सताबदी में ज्यादा सामाजिक सुधार के अभियान हुए, बड़ी हिम्बत के साथ हमारे देश के अनेक महपुरुष निकले और उन्होंने किया, आज समय की मांग है कि हमारी खास करके राजनीतिक व्यवस्ता में, शासक्य व्यवस्ता में, जो बुराईयां घर कर गई है, इस प्रकार से एक जन चेतरा का अंदोलन चला, आने वाले दिनों में इन एक निश्चित फ्रेमबर की व्यवस्ताओं के भीतर, इस प्रकार की जो बुराईयां गुज गई हैं, उसके खिराब कदम भी ले रहे हैं, नीतिया भी बनानी हैं, निलने भी करने हैं, लेकिन जन सामान्य का दबाव भी बढ़ाना है, एक जनान दोलन भी करना है, सुधार के संकल्प की और जाना है, और उस दिशा में भी, एक सकारत्मक विचारों को ले करके, हम देश को आगे ले जाने की जिसे प्रयास करते हैं, गाउं, गरी, किसान हमारे इस केंदर में हैं, देश के नवजवान वो आने वाले पांच साल में 2047 का भविश्यताय करने वाले हैं, और इसलिए देश के नवजवानों को उस प्रकार से परवरिश हो, देश के नवजवानों के लिए उस प्रकार के अवसर, जिसमें हम कहें, 100 लाग करोर रुपिय का इंवेस्टमेंट, एगरिकल हिंदुस्तां को, आर्फिक आधार को एक नई ताकत देगे, और एक ऐसा परिवेश, जो हिंदुस्तान इस पांच साल में ऐसे सिती में ला देना है, ताकि वो 2047 की आकांच्छाओं को अपना सपना बना ले, और सपना बना करके, हम उस दिशा में सरकारे आगे बढ़े, उ हम इसके साथ साथ करेंगे, आकांच्छाओं को पूर्ण करने का सपना ले करके, हम आगे बढ़ रहे हैं, मैं फिर एक बार इस संकल पर पत्र की रचदावें, जिस स्रीम ने काम किया है, उनका अभिनन्दन करता हूँ, मैं बारी की में, छोटे छोटे प्रोग्राम की रच किया है, मैं फिर एक बार आप सबने जो कुछ भी सहयोग दिया है, उसके लिए आपका धन्यवाद करते हुए, मेरी बारी को विराम देता हूँ, धन्यवाद